हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका स्पेशल kitchen 9 में। आज मैं आपको बताने वाली हूँ हरे हरे मटर की ये कचौड़ी की ये रेसिपी। चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने डेढ़ पाव मैदा लिए हैं। उसमें एक कप आप रिफाइंड तेल डालें ताकि हमारी कचौड़ी खस्ता बने। एक चम्मच अजवाइन और स्वाद अनुसार नमक और इसे अच्छी तरह से मिक्स करें। इसे तेल से ही अच्छी तरह से मिक्स करें। चारों तरफ़ इसे अच्छी तरह से मिलाएँ मसल मसल के। ये देखिए हमारे मुट्ठी ऐसे बंध रहे हैं तो ये अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं और ये पूरे अच्छी तरह से मोम्स हो चुके हैं। फिर इसमें थोड़े से आप पानी डाल के इसे अच्छी तरह से गूँथें। हमारे आटे अच्छी तरह से गूँथ चुके हैं दोस्तों। अब मैं इसे 10 मिनट के लिए कवर करके रख दूँगी। ये हमारे हरे मटर है 200 ग्राम, इसमें दो तीन हरी मिर्च, थोड़े से अदरक के टुकड़े लिए हैं। आप इसे अच्छी तरह से मिक्सर में दरदरा पीस लें। ये एक मेरे कढ़ाई में थोड़े से तेल लिए हैं, कोई भी खाने का तेल आप यूज कर सकते हैं। एक चम्मच जीरा डालें इसमें, जीरा अच्छे से तड़कने दें। एक चम्मच अजवाइन डालें छोटे चम्मच से। धनिया पाउडर एक चम्मच, इसे भी अच्छी तरह से पकने दें। और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। ये धनिया हमारे ब्राउन हो चुके हैं दोस्तों। इसमें एक चुटकी मैंने हींग डाले हैं ताकि इसमें फ्लेवर्स बढ़े। थोड़ी सी लाल मिर्च स्वाद के अनुसार आप ले सकते हैं, कम तीखा खाना हो तो कम ले। एक चम्मच गरम मसाला, बिल्कुल गैस की लो बिल्कुल मीडियम रखें। और ये मेरे दरदरे मटर हैं जो अब मैं इसमें डाल के मिक्स करूँगी अच्छी तरह से। मटर ज़्यादा बारीक ना पीसें, थोड़े दरदरे रहने दें ताकि ये पता चले कि ये हमारे मटर की कचौड़ी है। और इसे अच्छी तरह से मिक्स करें। और इसमें जितने भी पानी की ये है सारे इसके पानी सुखाएँ अच्छी तरह से भून के। स्वाद अनुसार नमक डालें, धनिया पत्ता लें, उसे भी काट कर डालें ताकि इसमें स्वाद बढ़े। फिर अच्छे से मिक्स करें आप।
चारों तरफ़ अच्छे से भूनिए आप इसे। और इसमें मैंने एक चम्मच आटा लिया है। आटा को भी डाल के अच्छी तरह से मिक्स करें। आटा डालने से ये होगा दोस्तों, आपके मटर की कचौड़ी फटेगी नहीं। स्वाद अनुसार आप नमक का जूस लें, उसे भी डालें। चलिए अब इसमें आप ये हमारे आटे देखिए, खींचने पर इस तरह होना चाहिए। आटे परफेक्टली अच्छी तरह से गूँथ चुके हैं मेरे। अब मैं इसे गोला बना रही हूँ दोस्तों। आप अपने साइज़ के अनुसार बना सकते हैं, छोटा बड़ा, हल्के हाथों से बनाएँ इसी प्रकार। कढ़ाई हमारे उधर गर्म हो चुके हैं। इसी तरह प्रेस कर कर के धीरे धीरे आप अच्छी तरह से गोला बनाएँ। आप चाहे इसे तो बेलन में बेल के भी बना सकते हैं, लेकिन ये भी सिंपल मेथड है, आप इसे भी ट्राई कर सकते हैं। ये हमारे मटर के जो है लेयर, ये देखिए, ये पानी बहुत ही कम है इसमें। अब मैं इसमें डाल के अच्छी तरह से प्रेस कर रही हूँ। इसी तरह आप बंद कर दें और ये ऊपर के एक्स्ट्रा भाग है, आप उसे चाहे तो निकाल सकते हैं या उसी में आप दबा दें। आपकी कचौड़ी बिल्कुल नहीं फटेगी दोस्तों। इसी तरह प्रेस करें आप। ये देखिए, ये हमारे तेल गर्म हो चुके हैं। ज़्यादा गर्म में भी कचौड़ी ना डालें, नहीं तो ये ऊपर से पूरे जल जाएँगे और अंदर कच्चे रह जाएँगे। इसीलिए बिल्कुल कम आँच में आपको करना है। धीरे धीरे इसे आप पकने दें आप, उसके बाद इसे पलटे, तुरंत ना पलटे। ये हमारे एक साइड सिक गए हैं दोस्तों। अब मैं इसे पलट ले रही हूँ। देखिए, ये काफ़ी अच्छा कलर आया है इसका। आप इसी तरह इस ये साइड भी अच्छी तरह से पका लें, कम ही आंच में इसे पकाएं। आपकी कचौरी तैयार है। ये देखिए, थैंक यू. इसके लेयर भी ऊपर से काफ़ी क्रिस्पी है, आप देख सकते हैं।